हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। बच्चे, हम क्या हैं ये सिर्फ हम जानते हैं, दूसरे लोग तो सिर्फ हमारे बारे में सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं। बच्चों, मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ, आज इससे रिलेटेड मैं बात करने वाला हूँ, बहुत ही अच्छा आपको मोटिवेशन देने वाला हूँ। कहीं ना कहीं अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो आपको काफ़ी कुछ मिलने वाला है। सबसे पहले हम बात करेंगे आज MPPAT की तैयारी कर रहे छात्रों को लेकर। तो MPPAT की जो भी छात्र तैयारी कर रहे हैं, उम्मीद करता हूँ सब सकारात्मक सोच के साथ अपनी तैयारी कर रहे होंगे। हाँ, बच्चों के साथ ये ज़रूर होता है कि उनके कुछ साथी या कुछ जो मित्र होते हैं वो नेगेटिव होते हैं, नकारात्मक सोच वाले होते हैं, जो हमें डिमोटिवेटेड कर देते हैं। डिमोटिवेट ऐसे करते हैं कि सिलेक्शन नहीं होगा, इतने में कुछ नहीं होता, ये सब कुछ बातें जो है ना बताते हैं। तो मैं कहना चाहता हूँ, एक महीना आपको किसी की सुनना ही नहीं है। मतलब सुनना तो है, सुन लेना, पर उस पर गौर हमको बिल्कुल नहीं करना है। सुनना सबकी है, करना मन की, इस बात का विशेष ध्यान रखें। एक मैंने बात लिखी है, निर्णय लेने से पीछे ना हटें। बहुत सारे बच्चे इस समय जो है ना अभी ये फैसला ही नहीं कर पा रहे हैं कि हम करें तो क्या करें। तो देखिए, मैं एक चीज़ आपसे कहना चाहता हूँ, यदि आप अपने बारे में सकारात्मक सोचते हैं, अगर आप सोच अपनी सकारात्मक रखते हैं, तो निर्णय लेने से आपको पीछे हटना ही नहीं है कि अब ये क्या करें क्या ना करें। मैं आपसे कह रहा हूँ, जो आपका समय है उसका सदुपयोग करना है। अब कैसे सदुपयोग करना है, बहुत सारे बच्चे मुझसे फ़ोन करके कहते हैं कि सर आ, पढ़ लें, कैसे पढ़ें, पीईटी में फॉर्म डाल दें कि नहीं डालें, सर फॉर्म तो डाल दिया है, पढ़ाई कैसे करें। तो भैया फॉर्म डालने से सिलेक्शन नहीं होता, ये बात मैं बार बार कह देता हूँ आपसे। <clears throat> सिलेक्शन उसी का होगा जिसको अपने ऊपर भरोसा होगा, इसको आत्मविश्वास होगा, जिसकी सोच सकारात्मक होगी। इस समय जो बच्चा सकारात्मक सोचेगा और अपने आप पर भरोसा करेगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ, आत्मविश्वास का मतलब क्या होता है, हाँ मैं कर सकता हूँ, बिल्कुल। सकारात्मक सोच क्या होती है, हाँ बिल्कुल मुझे करना है और मैं ज़रूर सफलता प्राप्त करूँगा। इस प्रकार की सोच अगर उसकी है तो सकारात्मक सोच कहलाएगी, वही चीज़ें उसको सफल बनाएंगी। सही बात है, अगर बच्चा इस समय नेगेटिव सोचेगा तो कहीं ना कहीं वो डिप्रेशन में जा सकता है, अरे मेरी तैयारी नहीं है, मैं कैसे करूँ, होगा कि नहीं होगा। ये नहीं वर्ड आपका एक महीना में दिमाग में आना ही नहीं चाहिए, नहीं कोई शब्द होता ही नहीं है, ठीक है ना। इस समय आपके दिमाग में सिर्फ एक शब्द होना चाहिए, वो कि मुझे किसी भी कंडीशन में सफलता प्राप्त करनी है, तो ज़रूर कहीं ना कहीं वो सफलता प्राप्त करेगा। मैं एक बात कहना ये चाह रहा था कि बच्चे इस समय फैसला ये नहीं ले पा रहे हैं कि सर क्या करें, तो प्रॉब्लम ये आ रही है कि वो क्या कर सकते हैं, करने के लिए वो बहुत कुछ कर सकते हैं। भैया पिचासी, पिचहत्तर परसेंट, सत्तर, बहत्तर, जो भी नब्बे, पंचानवे बना के आप लोग बैठे हो, आप में इतनी तो काबिलियत है ना कि अगर आप एक महीने जी तोड़ मेहनत करोगे तो बिल्कुल सफलता आप ज़रूर प्राप्त कर लोगे। बहुत सारे बच्चे तो फ़ोन करके कहते हैं कि सर जी मुझे नोट्स लेने हैं। ठीक है, मिल जाएंगे भैया नोट्स तो। आ, फिर बात करते हैं कि सर कितनी फ़ीस है। मैं फ़ीस के बारे में बताता हूँ कि इतनी है। आ, तो फिर कहते हैं कि सर आज नहीं कल लेंगे, ना तो उनका कल होता। फिर कहते हैं परसों लेंगे, ना उनका परसों होता। मैं अभी कह रहा हूँ कि आज नहीं तो कल और कल नहीं तो परसों, ऐसे कहत कहत निकल जाएंगे बरसों। समझ में आई मेरी बात? आज नहीं तो कल और कल नहीं तो परसों, ऐसे ही कहत कहत निकल जाएंगे बरसों। तो ऐसे कहने से कुछ नहीं होता है, ये ध्यान रखें। आपको पता ही होगा कबीरदास जी कहते हैं कि आज करे तो नहीं, कल करे तो आज कर, आज करे तो अब कर। समझ रहे हो ना? और ध्यान रखना हमेशा इस बात का, कल का काम आज ही करना चाहिए, आज का काम बिल्कुल अभी करना चाहिए। कभी भी आज का काम कल पर नहीं डालना चाहिए, क्योंकि कल का कोई पता नहीं है और किसी का कल होता ही नहीं है। आपको मालूम होगा इस चीज़ के बारे में। तो यदि आपको एक चैप्टर आज पढ़ना है तो आज ही पढ़ना है, कल पर मत छोड़िए उसको। समझ रहे हैं मेरी बात? अगर आपको नोट्स लेना है तो आज ही लीजिए, कल के भरोसे मत रहिए। कल किसी का पता नहीं है, कल हो सकता है दिमाग में कोई नेगेटिव चीज़ आए, नकारात्मक बातें आ जाए, कोई नकारात्मक मित्र मिल जाए, वो नकारात्मक चीज़ें भर दे दिमाग में और वो चीज़ अब कर ही नहीं पाओ। मैं आपकी हर जगह सहायता करने के लिए तैयार हूँ, चाहे MPPAT हो या ट्वेल्थ, ट्वेल्थ की जिनकी सप्लीमेंट्री आ गई है, एग्रीकल्चर के तीनों सब्जेक्ट, हिंदी इंग्लिश की बात नहीं करता मैं, एग्रीकल्चर के तीन सब्जेक्ट, कोई भी बच्चा जो है I am P question guarantee के साथ साठ सत्तर क्वेश्चन मैं उसको दूंगा, उससे बाहर नहीं जाएगा उसका। इससे पहले भी मैंने कहा था और अब भी आप लोग तीनों सब्जेक्ट में से किसी में सप्ली हो तो वो प्राप्त कर सकता है नोट्स, ठीक है ना। और उसकी थोड़ी सी फ़ीस ज़रूर आपको देनी पड़ेगी, मैं फ्री में नहीं दूंगा। आप कहेंगे सर जी सब में पैसे क्यों मांगते हैं, ज़्यादातर बच्चे ये मुझसे बोलते हैं कि सर आप हर जगह पैसे मांगते हो, तो उसका कारण मैं बता देता हूँ, कहीं भी फ्री की चीज़ की कोई वैल्यू होती नहीं है, ध्यान रखें। मैं आपको फ्री में दे दूँ ना तो आप उसको देखोगे थोड़े ना, अरे फ्री में मिल गई यूँ ही, अरे फ्री की इस दुनिया में कोई वैल्यू नहीं है, इसलिए उसका थोड़ा सा चार्ज ज़रूर रखना चाहिए। क्यों, आप भी कोई चीज़ अगर आप किसी को देते हो ना, कभी फ्री में मत दो, क्योंकि फ्री की चीज़ सामने वाले को मक्कार बनाती है, सामने वाले को उस चीज़, वो सामने वाला जो होता है ना वो उसकी वैल्यू नहीं करता, तो उसको देना ही नहीं चाहिए कभी भी, ये ध्यान रखें अपनी ज़िंदगी में, है ना। जितने भी बिजनेसमैन है ना आज की दुनिया में, एक रुपए की चीज़ भी फ्री नहीं देंगे वो, वो कहीं ना कहीं आपको एक बात ध्यान रखें आप लोग कि उसकी चाहे दो रुपये, मैं ही नहीं कहता कि हज़ार हो उसकी वैल्यू या पाँच हज़ार हो ना, भले दो रुपये हो, पर उसके ज़रूर लें, जिसे सामने वाला उसकी वैल्यू कर सके कि हाँ इसमें मेरा थोड़ा सा खर्चा हुआ है तो कहीं ना कहीं मैं इसको यूज़ करूँ। समझ रहे हैं ना मेरी बात? तो इसका थोड़ा सा ध्यान रख, इसलिए मैंने उसकी भी फ़ीस रख रखी है कि भैया आप वो भी लोगे तो उसकी भी फ़ीस आपको देना पड़ेगा, फ्री में तो मैं दूँ ही नहीं किसी को, ठीक है ना। बहुत सारे मुझसे कहते भी हैं बच्चे की सर मेरी स्थिति ख़राब है, आ, हो सकता है उसकी आर्थिक स्थिति सही ना हो, मैं तो इग्नोर करता हूँ इस चीज़ को, इसलिए करता हूँ कि जो बच्चा यूट्यूब चला रहा है, पंद्रह हज़ार का मोबाइल चला रहा है, तो उसके पास दो पाँच सौ रुपये ना हो पॉसिबल नहीं है। ये चीज़ तो वो गलत बोल रहा है, झूठ बोल रहा है। जब दो सौ एक महीने में दो सौ उनचालीस रुपये का रिचार्ज करा रहा है वो, तो उसके पास पाँच सौ रुपये नहीं है अपना भविष्य बनाने के लिए, अपनी लाइफ को बनाने के लिए पाँच सौ रुपये खर्च नहीं कर सकता, हो ही नहीं सकता। किसी के भी माता पिता पैसे के लिए कभी मना नहीं करते हैं। ऐसा कभी समय आता नहीं है कि हमारे पास खाने को भी ना हो। भगवान ने अगर हमको पेट दिया है तो खाने को भी कहीं ना कहीं सब कुछ दे रखा है, तो ऐसी बात नहीं है। बाकी ये है कि झूठ नहीं बोलना चाहिए कि हमारे आर्थिक स्थिति ख़राब है, सर जी दे दें कहीं फ्री में, ये तो आप कभी सोचना ही मत, सर जी कभी फ्री में नहीं देगा। सर जी भी उसी कंडीशन से आया है निकल करके, तो सर जी को किसी ना फ्री में उस चीज़ की वैल्यू तुम करोगे ही नहीं। मैं जानता हूँ उस चीज़ को। जो व्यक्ति ऐसी बातें करते हैं ना, वो उसकी वैल्यू करते ही नहीं है, उसको बस फोकट में फेंक देते हैं। समझ रहे ना मेरी बात? हाँ, और एक तीन चार सौ पाँच सौ रुपये बच्चे के लिए मायने नहीं रखते। जब वो पंद्रह हज़ार का आपका मोबाइल चला रहा है, डीपी लगा रहा है वो एच डी वाली, और मुझसे कहता है कि सर जो है पैसे नहीं है। तो इस प्रकार की बातें कृपया ना करें मुझसे, क्योंकि मुझे मालूम है झूठ बोलते हैं वो लोग, झूठ रियल झूठ बोलते हैं। अगर सही बोलते हैं तो वो अलग दिखता है सही वाला भी, ठीक है। ये कुछ चीज़ें आपको याद रखना है। MPPAT से रिलेटेड आपको नोट्स चार सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहे हैं, और अभी ये आपका एक दो दिन तक और देंगे, उसके बाद नहीं दे रहे हैं हम लोग, क्योंकि उसके बाद देने का मतलब नहीं बचेगा। कारण ये है क्योंकि आ, समय कम बचा है, फिर बच्चे को देने का कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि बच्चा फिर पढ़ नहीं पाएगा, और फिर अगर उसका सिलेक्शन नहीं हुआ तो हम पे ब्लेम करेगा कि सर आपसे नोट्स लिए तो हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। इसलिए अब उसको नोट्स एक दो दिन और हैं, एक दो दिन लेना चाहो तो ले लो, और नहीं लेना तो कोई दिक्कत नहीं। तो एक दो दिन का समय है, अच्छी अपॉर्चुनिटी है, समय भी है एक डेढ़ महीने का, उसका यूज़ कर ले कोई बच्चा अच्छी प्रकार से, सात आठ घंटे अगर अच्छी प्रकार से उसको रिवाइज कर ले, पढ़ ले। मैं बार बार एक चीज़ कहता हूँ कि जो है ना आपको क्या करना है, आपको नई नई चीज़ों नहीं पढ़नी है, आपको वही जो चीज़ है ना उनका बार बार रिवाइज करना है। अच्छे अच्छे मोटिवेटर, अच्छी अच्छे टीचर बस एक ही बात कहते हैं कि जितना आप पढ़ रहे हो ना उतना ही पढ़िए, ज़्यादा फालतू पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। पर उसको जितना भी पढ़ रहे हैं उसको बार बार रिवाइज कीजिए, लिख लिख कर दीजिए। अब एक बच्चे का फ़ोन आया था मेरे पास कि सर <clears throat> पढ़ने में मन ही नहीं लग रहा है, क्या करूँ, पढ़ते बैठता हूँ एक दो घंटे बाद फिर मन नहीं लगता। तो मैं उससे कहना चाहूँगा, जितने भी बच्चे सुन रहे हैं मुझे, उनसे कहना चाहूँगा पढ़ाई ऐसे करना है अपन को आपके मन में सकारात्मक सोच होना चाहिए, आत्मविश्वास होना चाहिए, टेस्ट निकालना है और मैं ज़रूर निकालूँगा और ज़रूर निकालूँगा, ये मैं कह रहा हूँ। टेस्ट देने के बाद फिर हम बात करेंगे आपसे, लेकिन मैं अभी आपसे कह रहा हूँ सकारात्मक रहिए इस समय और उन चीज़ों को लिख लिख कर देखिए जो आप पढ़ रहे हो ना, एक पेज पढ़ो भले, उसको लिखो, बिना देखे लिखो, लिख लिख के जो है ना कॉपियाँ भर दो इस समय। जित क्योंकि क्या होता है कि जब हम चीज़ें बार बार पढ़ते ही रहते हैं, पढ़ते रहते हैं तो वो दिमाग में बैठती हैं, लेकिन पढ़ने पढ़ने से क्या होता है हम थोड़ा सा बोरिंग हो जाते हैं। तो उन चीज़ों को थोड़ा सा लिखें, लिखने से थोड़ा हमारे दिमाग को क्या मिलेगा, रिलैक्स मिलेगा। तो हम ये सोचेंगे चलो हम लिख रहे हैं उन चीज़ों को और हमें याद हो रही हैं, तो उससे हमारा आत्मविश्वास भी बढ़ेगा कि हाँ लिख भी पा रहे हैं हम बिना देखे, तो बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप अपना मन लगाने की कोशिश करें और पॉजिटिव रहें और सो के ना पढ़ें, बैठ के पढ़ें, कोशिश करें, टेबल और चेयर का प्रयोग करें, कोशिश ये रहे आपकी। किसी के घर में नहीं है तो कोई बात नहीं है, फिर भी बैठ के पढ़ने की कोशिश करें, लेट के ना पढ़ें। दिमाग हमारा लेटने पर पूरी तरीके से कार्य नहीं करता है, इस बात का आप थोड़ा सा विशेष ध्यान रखें। पानी का उपयोग करें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ते समय, है ना। <clears throat> पाँच पाँच मिनट पे आप लोग थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहें तो कहीं ना कहीं आपकी जो मेमोरी है वो भी सही बनी रहेगी, ठीक है ना। और चीज़ें पढ़ने के बाद देखो क्या होता है, आप लोग उनके बारे में सोचें, ऐसा नहीं हो कि किसी से फ़ोन से बात करने लग गए तो एक घंटा किसी दूसरी चीज़ में आपका चल रहा है, उस पर ही टॉप वही टॉपिक चल रहा है ना। आपको अगर किसी से बात भी करना है तो पढ़ाई से रिलेटेड जो आप पढ़ रहे हो उसके बारे में आप डिस्कशन करें तो कहीं ना कहीं चीज़ें आपके दिमाग में और अच्छी प्रकार से बनी रहेगी, मेमोरी आपकी सही रहेगी। देखिए क्या होता है, ज़्यादातर बच्चे कहते हैं कि सर मैं पढ़ता तो हूँ, सात आठ घंटे पढ़ लेता हूँ, लेकिन वो चीज़ें मेरे को याद नहीं रहती। उसका कारण क्या है मालूम है? जो सात आठ घंटे आपने पढ़ी है ना, वो पढ़ने के लिए वो पढ़ी हुई चीज़ों को पचाना भी है अपन को, पचाना। और पचाना कैसे है कि जो हमने पढ़ा है ना उसको याद रखने के लिए उस पर हमको क्या करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि हमने क्या पढ़ा। वो चीज़ें दोबारा दोबारा बैठ करके या जो भी है आप लोग उनके बारे में सोचें, जो चीज़ आपने पढ़ी है उसके बारे में क्या करना है अपन को सोचना है। तो सोचेंगे तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें हमको अच्छी प्रकार से याद बनी रहेंगी और भूलेंगे नहीं, ठीक है ना। तो जो भी आप दो घंटे पढ़ते हो उसको पचाने के लिए उसमें आपको क्या करना है, सोचना है, <clears throat> तो वो अच्छी प्रकार से आपको याद हो जाएगा, ठीक है ना। चिंतन करना है, कहने का मतलब जो पढ़ा है उस पर क्या करना है, उस पर ही चिंतन करना है। आलतू फालतू चीज़ों को इस समय आपके दिमाग में नहीं लाना चाहिए। इस समय फालतू की टेंशन नहीं लेना है, किसी की ज़्यादा सुनना नहीं है, सोशल मीडिया से जितना हो सके दूरी बनाए रखना है, क्योंकि सोशल मीडिया पे कुछ चीज़ें इस इतनी नकारात्मक होती हैं कि पूरे हमारे दिमाग को ख़राब कर देती हैं, इसलिए उन चीज़ों से थोड़ा सा दूर रखना। इंस्टाग्राम डिलीट होना चाहिए आपका, फेसबुक डिलीट होना चाहिए, स्नैपचैट डिलीट होना चाहिए, सभी आपके ऐप्स अपने मोबाइल में आपके में अभी एक महीने के लिए नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। कुछ काम की चीज़ है तो व्हाट्सअप के माध्यम से मिल जाती है आपको, तो वो भले ही रखो, ज़्यादा भी उसका यूज़ नहीं करना है फिर भी, ठीक है। इस समय अगर मोबाइल का यूज करें तो जो यूट्यूब पर कुछ अच्छी अच्छी वीडियो होते हैं एग्रीकल्चर से रिलेटेड, उनको आप अच्छी प्रकार से पढ़ सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको अच्छी प्रकार समझ में आ रही होंगी। यदि कोई छात्र फिर भी नोट्स लेना चाहता है तो बिल्कुल ले ले, एक दो दिन का समय, उसके बाद हम बंद कर देंगे देना, क्योंकि अब समय कम बचा है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।